इस वीडियो में हम सी यूट एग्जामिनेशन जिसके अंडर दी यू जन यू बहु और यू ये सारी उनिवर्सिटी इस कवर्ड है जो कि इस बारी आपका MTA कंड़क करवा रहा है तो आपके प्येश्डी इंट्रेंश एग्जामिनेशन के लिए हम यहां पर रिसोच मेतड में कुछ इंपोर्टेंट एंसी कुछ जो सारे गवर्मेंट उनिवर्सिटी इस में पूछे गए हैं सब्सक्राइब कर रहा हैं इस पॉइंट में आपको डाउट है मुझा कॉमेट कर पूच सकते हो ठीक है तो हारे क्वेशन को बहुत सिंपल में मैंने समझाने की कोशिश कर रखियों तो यहां से एस लेक्चर में अपने रिसोंच मेंड़ों रोजी के कुछ बैसिक प्वेशन से जिसके तुरू आपको एग्जामिनेशन में क्वेशन के चांसे हैं इसी टाइप के सब्सक्राइब तक पूछे जा सकते हैं जिसके लिए आपको यहां पर आपके नबर पर हमें वाट्चैप के ठोगाना है तो मैं अपको बतादो हमारे को सब्सक्राइब करने के किस तरीके तरीक से पूश्यन्स पूश्च जाते हैं घ्र तैकर सब कुछ हमारे को समय कूछ में देखने मिलें प्रिवेश्यन सेशन्स वीडियो लेक्च्चर्स नोच सब स तो जैसे कि मैं एक बार रिक्र से रिपीट कर रहे हो दिये गए नमपर वाटसप के थूप हमें कॉन चाहिक कर सकते हैं यह फिर आप के थूप हमारे आप पर भी स्टारा स्टडी मट्रीयर मिल जाएगा आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आपको प्रवाइट कर रहे हैं जिसमें आपको वीडियो लेक्चर्स देखने में लेंगे जो कि थियोरी प्लस आपके वीडियो लेक्चर्स के तरूप को क्लियर करवाएंगे हैं मॉक्तेस में 400 MCQ यहां पर आपके प्रैक्टिस हुजाती है देन नेक्स नोट काफी इंपॉर्टेंट है बहुत सिंपलेस वे में हर एक पॉइंस को यह आपकर एक स्प्रेंट कर रहा है आपके जो भी डा इंपॉर्टेंट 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 इंपॉर्ट तो इस सारा कंटेन जो है इससे आपको 100% हम पासिंग यारेंटे देते कंटेन के तुरू के हमारे कंटेन से इजामिनेशन में क्वेशन आपको पोची जाने के चैंसे लिए आपको स्क्रीन पर नबर नजर आ रहे हैं वाट्सप के तुरू या फिल अगर आप हमारे आप के थूप कंटेन को एकसेस करते हैं तो आपको सारे चीज़े एक ही जगे पर मिल जाती है एक पर हमारा प्रॉप आप के लिए लिंक भी हमने कॉमें सेक्षिन एज डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए लिंक प्रोवाइट कर रहे हैं हमारे अप पर आप बहां से डिरेक्ली कंटेन को एकसेस करें जिसे का स्क्रीन पर देख सकते हो पेपर टू का भी हम अपको स्टडी मेटरियल प करकर बता सकते हैं उस पेपर टू के लिए भी आपको दियेगा स्क्रीन पर नंबर नजर आ रहा है इस पर वाट्सअप के तुर आपको हमें कॉंटक करना है तो एक हम आज के सेशन को स्टाइट करते हैं परस्ट क्वेशन और रिसर्च रिपोर्ट इस पॉर्मल स्टेटमे हो रिसटमी आपका पूरारी स्ट रिसर्च वाट है कुझा रिसर्च में अपके ट्रीट रॉब्यॉ iemand करते हैं वह सारे वर्क को वह ट्रीके करें country अपने हैं किस तरीके साहितने देटा इटा प्रॉल्मं पर सॉल करी इस तरीके से अपने deta को measure कर आखा किस तरीके से रखेगा research report जो होता है पूरा research process होता है जो भी आपने research में किया होता है किसे आपडम लेडाउन करी होती है किस तरीके से 해 caces leonri करी होती है कैसा अपने planning करी होती है वो सारे चीज़े आप-पकी research report में बताते हो ना कि आपके networks report में सिवाप Bye आपकी problem लिखते हो ना ना कि तरह के सानिजिटा कऱा और नाहीं सिर्फ हृट नए इस की लिगैने प्रॉब्लम को ले डाउन कर रहो तरिकेसे लिग्वेट है किस तरीके से अपने उब्जर्व कर रहा है चीजों को किस तरीके से डेटा को अनलाइज कर रहा है किस तरीके से डेटा को कलेक कर रहा है किस तरीके से सैंपल को कलेक कर रहा है वो सारी चीज़े आपके रिसर्च रिपोर्ट में बताते हो वो सारे चीजों को हम कहते हैं रिसर बहुत important question है, exam में इस type की question पूछे जा सकते, याद रखियागा tobacco today. जहांवा आप हमें कौन्स Cantorram in retrospect 2 into 2 into 2 factorial design इसमें कितने independent variable होगे हमें यह सो Mia Pataharna hazard So Factorial design के होते हैं इसमें 104 वेरिअबल प्रेज़न होते हैं and לפartorial design जिसमें multiple independent variable present in september दो से जादा independent variable present होते हैं और आप factorial design में study करते हो और याद रखिये का जो independent variable होते है factorial design में उसे हम कहते है factors और इनके levels होते हैं तो यहाद पर independent variable के कुछ levels होते हैं और उनी level को आपको 2 x 2 x 2 form में दिया गया है जैसे कि आप देख रहे हैं आपको कितने 2 दिये गए है 3 that means you have independent your above your three अब यहां पर label किस तरीके होocolोगा first variable की तो three levels Second variable जो होगा Second independent variable उसके दो level होंगे third independent variable आपको दिया गया गयाोगा उसके दो levels होंगे सब्सक्तरी यह अगर कभी कृसा पूचा जाया हैativos now और यह बुरminute आ में फ़ुर्स से हैं में 2 x 2 x 2 x 2 so this case में कितने independent variable होगे आपके पास 4 so this case में 4 है लेकिन हमें question में 3 2 दिये गए है 2 x 2 x 2 that means यहाँ पर कितने independent variable use करे गए है इस study में 3 independent variable जिसे independent variable को factorial design में factors कहता है इसलिए इस design का नाम हुआ है factorial design आपको याद रखना है सबके इस question का correct option हो जाएगा option D3 next if there are 8 categories or classes in a goodness of a test what will be the degree of freedom so this question में क्या पूछा जा रहा है कि अगर आपके पास 8 classes है और 8 categories है कौन से test में goodness of a test में जिसे हम का square test भी बोलते है ठीक है यहाँ पर आपको goodness of fit test के जगे एक्जाम में का square test भी बूछा जा सकते है तो आपको confused नहीं होना है goodness of fit test को का square test भी कहते है सबको याद रखना है goodness of fit test में एक term होता है जिसे हम कहते है degree of freedom so degree of freedom क्या बताता है जितने numbers of आपके classes होते है okay degree of freedom का formula क्या होता है याद रखना है यहां पर हमें कितने एक टेस्ट यहां पर जो गुड़नेस ऑफिट टेस्ट में जो इन्होंने बनाया था एट के टेग्री और हमें इस केस में पूचा गया था यानि कितने की मतलब हता है इस इसे हम चीज़ों करें शृसे हम क्योंट अब टोटल जितने आपको classes दिये गए होंगे minus 1 होता है इसका formula तोटल हमें 8 classes दिये गए ते 8 categories दिये गए ते 8 में से अगर हम 1 minus कर से तो हमें 7 answer मिलता है तो याद रखेगा ऐसा भी question आपको exam में पूछा जाता है बहुत important question है और यहाँ पर goodness of fit test किसलिए यूज़ करते हैं याद रखेगा आपका जो data होता है आपका जो data होता है वो data distribution में किस तरीके से आपको fit करना है किस तरीके से आपका data distribution में fit होगा इसे इसलिए goodness of fit test का use करा जाता है याद रखेगा goodness of fit, यहनि fit अपना जो data होता है, आपने जो भी data collect करा होगा, वो distribution में किस तरीके से fit होना चाहिए, इसी लिए goodness of fit का use करा जाता है, test का use करा जाता है, यह भी आपको exam question पूछा जा सकता है, आपका इस question का correct answer हो जाएगा, option number second, which is B7, okay, next, which of the following is not covered under intellectual property rights, so इस question में हमें पूछा जा रहा है कि दिये गए options में से कौन से ऐसा option है, जो intellectual property right के अंडर नहीं आता है, जैसे कि intellectual property right का आपको meaning पता होना चाहिए, तभी आप इस question को solve कर पाऊगे, intellectual property rights यह नहीं क्या होता है, कि research में किसी research का कुछ idea होता है, उनके thoughts होते है, उनके development होते है, उनका data होता है, okay, so उसे हम कहते हैं intellectual property right, नहीं वो उनकी खुद की property होता है, जिनका idea होगा, जिनन ने data को develop कर रहा होगा, वो उनकी खुद की property होगी, इसलिए हम उसे कहते है, intellectual property rights, जैसे for example, कोई land होती है, उस land का कोई, उस property का कोई person होता है, कि उस person ने उस property को purchase करा है, so उस property के साथ उस person का नाम जुड़ जाता है, मतलब उससे हमें पता चलते हैं, कि उस property का जो owner है, वो person है, उसी तरीके से research में भी intellectual property rights होते हैं, यानि जिस person का, यानि जिस researcher का जो idea होगा, जो उन्होंने develop करा होगा, वो उनके rights होगे, so यहाँ पर उसमें कौन से चीज़े cover नहीं होती है, हमें यह बता करना है, so यहाँ पर आपको option दिया गया है, copyrights, copyrights जो भी उस person के, जो भी उस researcher के ideas होगे, जो भी उनके thoughts होगे, वो किसी और को copy नहीं करना चाहिए, so यह आपके intellectual property rights के अंदर आते हैं, उसी तरकी से patents, patents क्या होते हैं, जिसे जब भी कोई researcher new ideas develop करते हैं, new ideas अला कर लेकर आते हैं, so यहाँ पर क्या करते हैं, वो पहले एक company, एक organization के पास जाते हैं, वो अपने name के साथ उस काम को जुड़वा लेते हैं, जिसे माली जिसे किसी person ने किसी drug पर काम करा है, तो क्या करेंगे और researcher, उनके idea को पहले जाकर एक company के साथ share करेंगे, उसी कहाम कहते है, patents, patents जो होते हैं, जिसे आपने देखा होगा, कोई company का product है, तो उसमें ट्रेजमार्क होते हैं, उसे तरीकिसे intellectual property like में च्रेजमार्क भी included होते हैं, then thesaurus, thesaurus क्या होता है, यह आपके intellectual property rights के under नहीं आता है, thesaurus का मतलब होता है, यह एक type की dictionary होती है, जिसमें सारे words के आपको meaning पता चाहिए, यह बौत famous dictionary है, ओके, सो याद रखेगा intellectual property rights में thesaurus यह cover नहीं होता है, इसले से question का आपका right answer हो जाएगा option D, next, which of the following is not a type of research question, so this question में पूछ रहा है कि दिये गए options में से कौनसा ऐसा option है, जो research question का type नहीं है, अब research question क्या होता है, जिसे research के question जिसे आप जिस चीज़ पर study करना चाहते हो, यह होगा आपके research question, जिसे आपको यह पता करना है कि particular disease है, जो disease है, आपके कुछ एक disease है, जिसके आगेंस आपको drug form करना है, जो यह होगा आपका research question, आप क्या बताओगे, कि इस particular disease को कौनसे drug केल कर सकते हैं, यह होगा आपके research question, आपको यह देखना है कि कौनसी drug, यह drug particular जो drug आप यूज़ करें, इस पर study कर रहे हो, उसके आप कुछ न कुछ प्रिडिक कर सकते हो, यह आपका research question हो जाएगा, आप ऐसा सूचेगे कि जिसे मान लेजिए, मैं से सूचेगे कि इस drug में इसका combination होना चाहिए, इस particular chemical उसका combination होना चाहिए, तो हो सकता है कि मेरे result सही आए, यह क्या है, यह outcome को आप प्रिडिक कर रहे हो, कि हो सकता है, आ जाए, तो यह भी आपका research question होता है, उसी तरीके से हम चाहिए option C देखते है, development of good practice, यह आपने आपके research में जिन जिन चीज़ों को लिया है, जैसे मान लीज़ों आप किसी चीज़ों पर study कर रहे है, आप drug बना पर evaluating of phenomena, आपने जो भी phenomena पर study कर रहे हो, किस तरीक से आप evaluate कर रहे है, किस तरीक से उसके बारे में आप बताओगे, तो यह भी research question हो गया, यह भी research question का type हो गया, लेकिन hypothesis यह आपकी research question का type नहीं होता है, hypothesis का एक statement होता है, अपका students बोलेंगे कि predicting an outcome यह भी तो hypothesis होता है, लेकिन यहाँ पर हमें यह ने बताया गया है, option A में, कि a statement which is predicting an outcome, ऐसा नहीं बताया गया है, बताया गया है, predicting an outcome, लेकिन hypothesis का का क्या मतलब होता है, एक statement होना चाहिए, एक statement, होना चाहिए, जो कि tentative statement होना चाहिए, और वो आपकी research के आउटकम्स के पार में कुछ guesses और assumptions करते है, इह यहां पर जो hypothesis होते ही आपके research question का type नहीं होता है इसलिए इस question का right answer हो जाएगा option B next grounded theory is often used in the formulation of so यहां पर हमें पूछ रहा है कि grounded theory हम किस चीज़ के formulation के लिए use करते हैं दिये गए options में से okay so आपको इस question के solve करने से पहले आपको पताना चाहिए कि grounded theory क्या होती है तो grounded theory मतलब आप बहुत सारा data जमा कर लेते हो बहुत सारा data collect कर लेते हो आपके पास बहुत जादा quantity में data collect होता है फिर आप उस data को analyze करकर आप क्या करते हो theory develop करते हो ठीक है यह होता है आपका grounded theory का मतलब फिर से हम देखते है grounded theory बहुत important है इस पर exam में compulsory एक question पूचा ही जा सकता है तो याद रखिए अगर grounded theory का मतलब क्या होता है जिसमें आप large quantity में data collect करते हो और उस data को analyze करते हो और उस data को analyze करकर theory develop करते हो ठीको बनाते हो तो यही होता है आपका grounded theory अब grounded theory का use आप किस चीज़ के formulation के लिए करते हो आपको यह बताना है इस question में यहाँ पर याद रखिए अगर grounded theory आप grounded theory बनाते हैं grounded theory पर study कर रहे हो तो इसका किस चीज़ करा जाएगा कि research की evaluation पर research में जो भी आप programs पर काम करें इसका evaluation पर इसके evaluation पर किस तरीके से उस research को evaluate करा जाए किस तरीके से इसको start करा जाए तो यहाँ पर आपको option एक correct हो जाएगा grounded theory होती है यह यूज करी जाती है formulation of policies program and evaluation of research अब जो incorrect option है उससे भी हम देख लेते है opportunity for exploring the facts यानि जो truth है उसको किस तरीके से आपको explore करना है तो इसके लिए आप grounded theory का तो use नहीं करूगे obviously यह आपका option b incorrect हो जाएगा उससे तरीके से option c categorizing data data को आप organized way में categorize कर रहे हो आप proper आप क्या कर रहे हो डेटा को एक जगा जमा कर रहे हो इससे भी सी को नहीं करोगे आप grounded theory इससे आप theory कुछ develop करते हो तो उससे हम कहते है grounded theory इससे data को categorize करने के लिए हम इससे grounded theory का use नहीं कहेंगे then option d understanding the culture किसी culture का understand करने के लिए आप grounded theory का use नहीं करोगे तो यहापर आपका option d incorrect हो जाएगा सो इस question का आपका right answer हो जाएगा option A next read the statement A and B and choose the correct option statement A variables can be manipulated, controlled or observed by the experimenter statement B variables are not related to theoretical concepts so इस question में हमें 2 statements दिये गए है statement A and statement B अब हमें इस question में बताना है कि कौन सा statement correct होगा statement A क्या बता रहा है कि variables आपको बताना चाहिए där variables i can vary हो सकते kare चांस होता है इसको manipulate merge कर रहा है यानि इसको चेंज कर सकते हैं कुछ हैर फैर कर सकते हैं कंट्रोल कर सकते हैं रिशर्च वेरिबल्स को और अबसर्फ कर सकते हैं एक्स्रीमेंट कर रहा है वह वेरिबल्स को मैंने प्लेट कर सकते हैं कंट्रोल कर सकते हैं और अबसर्फ कर सकते हैं यहां पर आपका स टीनिंट भी इंकरेक्ट हो जाएगा जिकिए रिमसेट कोंसेट होते हैं अगर ऐसा होगा तो सिफ मेथेमेटिकल कॉंसेट से ही एक्क्रीमेंट कर पाहोगा है आप कभी ठीराइटिकल गोंसेट हम नहीं कर भाँगे तो यह रखेंग गाश्याइब जोते हैं जाने दुबिया आप क्या करें जेंडर पर स्टेडी कर रहे हैं यहां पर इन चीजों पर स्टडी कर रहे हैं पर उनके बहएवियर पर स्टेडी करेंगे आप उनके इस तरीके से आते हैं अगर माली जी उस पर स्टेडी कर रहे हैं उनके बहएवियर इस पर स्टेडी कर रहे हैं तो यह क्या होगा आपके थेरोटिकल कॉंसेप्स हो गए तो यह याद रखेगा यह थेरोटिकल कॉंसेप्स से रिलेड़ेड़ होते हैं as well as mathematical कॉंसेप्स से भी आपके variables related होते हैं. So, इस question का आपका right answer हो जाएगा option B. Statement A true है and statement B is false. Next, which of the following is helpful in determining the sample size? So, इस question में पूछ रहा है कि कौन सा option और कौन सा formula ऐसा है जो sample size determine करने में helpful होता है. यानि जैसे sample size का मतलब क्या होता है, आपको बले यह पता होना जाएगे. Sample size का होता है, पॉपिलेशन है, आपकी मानने जाएगे, आपकी पास thousand population है, आपकी पास thousand members है. तो यहाँ पर जैसे population आपकी thousand population है, अब आपको चाहिए कि मेरे 40% accurate result आना चाहिए. So, इस case में coherence formula यह आपको मदद करता है determine करने के लिए कि आपको कितना sample size लेना चाहिए. Thousand population में है, आपको कितना sample size लेना चाहिए, कि आपको 250 sample size लेना चाहिए. 250 members को आपके samples में आपको include करना चाहिए, फिर 50. So, यह आपके coherence formula बताता है. So, याद रखेगा, coherence formula बताता है, कि अगर आप चाहोगे कि इतने पसंद आपके accurate result है, तो coherence formula बताता है कि आपके sample size कितनी होने चाहिए. So, यहाँ पर आपका option भी correct हो जाएगा, यानि sample size सेलेक करने के लिए coherence formula बहुत helpful होता है, बहुत मदद करता है. अभी Russell 2000 Index, यह किस चीज़ में आपके लिए helpful करता है, यह stock market में, यह आपके share market होते है, marketing से related होता है. So, यहाँ पर यह option A, आपका incorrect हो जाएगा, उसी तरीके से option C, spearsman formula. So, spearsman formula के बताता है कि variable जब के कैसे related है, variables के बीच में किस टाइप का relation है, variables किस तरीके से एक दूसरे से related है, यह बताता है आपका Spearsman formula, तो यहाद रखेगा Spearsman formula, यह आपके variables related, variables के बीच में किस तरीके से relation होता है, कैसा relation है, वो बताता है, आपका Spearsman formula, तो यहाद पर आपका option C जो है, यह भी incorrect हो जाएगा, इस question का आपका right answer हो जाएगा, option B, co-currence formula, next, qualitative research helps in the collecting data under dash more situation, so इस question में पूह से जा रहा है, कि qualitative research होती, जिसमें अप data collect करते हो, qualitative research, जो भी data आप collect करते हो, किस situation के अड़ आप data को collect करते हो, कि normal situation में, या एपर experimental, या और artificial, या और natural condition में, किस situation में, किस condition में, आप data को collect करते हो, जिसे qualitative research, qualitative research में आप क्या करते हो, different methods यूज़ करकर data collect करते हो, जिसे interview, interview अगर आप collect कर रहे तो आप क्या करते हो, experts को आप invite करते हो, यहाँ पर आप क्या करते हो, natural setting में, आप क्या करते हो, natural setting में, उस experiments में, और उस interview में आप क्या कर रहे हो, देटा कर रहे हो इंटर्वियू जो होगा आप पर एक्सपर्स को इंटर्वियू के लिए इन्वाइट करते हो वह इंटर्वियू आते हैं फिर आपके क्वेशन का वह रिप्लाय करते हैं तो उनके थुरू आप क्या करते हो डेटा कलेक्ट करते हैं उस तरीके सो एक्स्रेमेंटल तो होने सकता है इस आपको याद रखना है जर्कलिटीटिव रिसर्च होता है यह एक्स्रेमेंट से रिलेटेड नहीं होते हैं और आर्टिफिशल यहाँ पर दो ही ऑप्षिन हो सकते थे नैच्रल या फिर आज़िए आज़िए अर्टिफिशिल सिच्वेश इस क्वेशन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्षिन बी नैच्रल नेक्स्ट विच टाइप ओफ रिसर्च फोकुसेस ओन वट विल बी इस क्वेशन में पूछे जरा है कि कौन से ऐसी रिसर्च है जो यह बताती है कि क्या होगा आगे तो इससे हैं पर एक्स्रेमेंटल रि ृश्टि रिवरीबल परिश्ट उसका अफेक्ट होगा किस तरीके से आगे होने वाला है इस चीज odor मिलेगे तो किस तरीके से मिलेंगे क्या होगा इसलिए lub था याद रखया एक्सरेमेंटool रिसर्च है याल बताती है कि आगे क्या होने वाला है तो यहां पर आपका option एक करेक्ट हो जाएगा अब जो remaining option से होने भी हमने एक बार देख लेते हैं के study क्या होता है के study यह बताता है कि आप 4 तो 5 लोगों का एक group बना लेते हो जिसमें एक particular topic के बारे में detail में करते हैं इसके बारे में detail में examine करते हैं चीजों को इसके बारे में study करते हो आप यहां पर study का focus और main aim यह नहीं होता है कि क्या होगा आप बस चीजों के examine करते हो यह होता है कि study का main aim आपको option B इनकरेक्ट हो जाएगा then option C survey survey क्या होता है जिसके तुर आप data collect करते हो different methods perform करकर आप करना है किस method से collect करना है आपको option C भी इनकरेक्ट हो जाएगा then option D exposed facto exposed facto क्या बता है कि आप जो भी situation हो जाती है जो भी situation अकर हो जाती उसके बाद आप उस चीज पर study कर लेते हो जैसे मान लेजे किसी का accident हो गया okay फिर उसके बाद उस पर study कर जाते है किस तरीके से उसका accident हो ग सब्सक्राइब कर जाते हैं उसके बाद पर study करे जाते हैं exposed facto यह ने बताता है कि आगे क्या होगा आपको option D भी इनकरेक्ट हो जाएगा इस question का right answer हो जाएगा option A experimental research बताते है कि आगे क्या होगा next thank you for watching this video good luck with your preparation and see you tomorrow with another video